बिहार के माटी में रच बस गए भोजपुरी के प्रसिद्ध लोक कलाकार भिखारी ठाकुर। एक सामर्थ्यशाली लोक कलाकार होने के साथ साथ एक समर्पित रंगकर्मी, लोक जागरण के संदेशवाहक, नारी विमर्श और दलित विमर्श के उद्घोषक, लोकगीत तथा भजन कीर्तन के अनन्य साधक भी रहे हैं। 18 दिसंबर अठारह को छपरा के कुतुबपुरा दियारा गांव में एक निम्न वर्गीय नाई परिवार में जन्मे भिखारी ठाकुर ने विमुख होती भोजपुरी संस्कृति को नया जीवन दिया और भोजपुरी संस्कृति को सामाजिक सरोकारों के साथ ऐसा पिरोया कि लोक कला की एक अभिव्यक्ति की धारा भिखारी शैली के नाम से जानी जाने लगी। वैसे भोजपुरी के नाम पर सस्ता मनोरंजन परोसने की परंपरा बड़ी पुरानी है, लेकिन भिखारी ठाकुर ने भोजपुरी लोक कला को सामाजिक कुरीतियों और बुराइयों के खिलाफ एक सांस्कृतिक अस्त्र की तरह इस्तेमाल किया। उनकी कृति विदेसिया आज भी लाखों करोड़ों दर्शकों के बीच बड़ी लोकप्रिय है। भिखारी के नाटक बेटी बेचवा, गबर घिचोर आज भी भोजपुरी अंचल में खेले जाते हैं और दर्शकों के बीच खासे लोकप्रिय है। भिखारी ठाकुर की कई विशेषताएं हैं। वे अभिनेता तो थे ही, नाटककार, निर्देशक, गीतकार, संगीतकार, नृत्य निर्देशक, लोक कलाकार भी थे। मात्र अक्षर ज्ञान के बावजूद उन्होंने उनतीस किताबें लिखी और आगे चलकर वे भोजपुरी साहित्य और संस्कृति के समर्थ प्रचारक और संवाहक भी बने। महापंडित राहुल सांकृत्यायन ने तो उन्हें भोजपुरी का शेक्सपियर की उपाधि दी, तो भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री से नवाजा। और अब भिखारी ठाकुर के जीवन, व्यक्तित्व तथा उनके कला जीवन के संघर्ष पर बनी डॉक्यूमेंट्री फिल्म नाच भिखारी नाच विदेशों में अपने मूल्य आधारित कथावस्तु के लिए धूम मचा रही है। अमेरिका के बोस्टन में आयोजित इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में नाच भिखारी नाच को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म अवार्ड से नवाजा गया है। ये फिल्म कोरिया के प्रतिष्ठित फिल्म फेस्टिवल में भी अपना स्थान निश्चित कर चुकी है। इस फिल्म में बिहार भोजपुरी के प्रसिद्ध लौंडा नाच पर केंद्रित कर भिखारी ठाकुर के सांस्कृतिक संघर्ष को फिल्माया गया है। ये डॉक्यूमेंट्री कलाकारों के कला के प्रति समर्पण, कला क्षेत्र में नाउम्मीदी के क्षणों में भी बेहद जुझारू कलात्मक मूल्यों के साथ अपनी अभिव्यक्ति की ललक का जीवंत दर्शन है। इस डॉक्यूमेंट्री में भिखारी ठाकुर के साथ काम कर चुके कलाकारों ने भिखारी ठाकुर के कला संघर्ष को जीवंत कर दिया है। नाच भिखारी नाच का निर्देशन जेएनयू के रिसर्च स्कॉलर जैनेन्द्र दोस्त और शिल्पी गुलाटी ने किया है। इस फिल्म के मुख्य कलाकार रामचंद्र मांझी को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से राष्ट्रपति द्वारा नवाजा जा चुका है।